Hello everyone, welcome to Himachal exam. My name is Parveen Guleria. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे programming in C के ऊपर। आपके आने वाले exam जैसे J O I T, computer operator और प्रोग्रामर में अक्सर इसमें से काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। आपके प्रोग्रामर के अंदर लगभग 20 से 25 क्वेश्चन, computer ऑपरेटर में भी 15 से 20 क्वेश्चन और आपके जे ओ ए में 7 से 10 क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं आपके आने वाले exam के अंदर। तो C आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बनता है। तो आपको अगर अच्छा स्कोर करना है अपने exam के अंदर तो आपको डेफिनेटली इसकी अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। और मैं आपको आपके exam point of view से इसको 6 से 7 लेक्चर्स में कवर करने की कोशिश करूंगा। और आज की ये video programming in C के ऊपर फर्स्ट लेक्चर होने वाला है, तो प्लीज़ इसे ध्यान से देखें और understand करने की कोशिश करें, क्योंकि अक्सर C जो है कुछ बच्चों को थोड़ा डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट लगता है understand करने के लिए। तो मैं आपको थोड़ा इजी वे में आपको understand करने की कोशिश करूंगा और आप भी प्लीज़ थोड़ा ध्यान दे के इसे पढ़ें ताकि आपको आने वाले जो वीडियोस हैं उसमें भी कोई दिक्कत ना हो और exam में भी आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे introduction to C. Introduction of C में आपका अक्सर इसकी जो हिस्ट्री है उसके बारे में थोड़ी बहुत हम डिस्कस करेंगे। अक्सर आपकी हिस्ट्री से भी आपके exam के अंदर क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो अगर मैं आपको बताऊं, C is a programming language developed at AT&T Labs Laboratories of USA in 1972। तो आपको देखने को मिला कि आपकी जो C language है वो AT&T Labs के अंदर USA में 1972 में क्या हुई थी, डेवलप हुई थी। और it is designed and written by the man named Dennis Ritchie. तो डेनिस रिची जो थे हमारे फादर से C language के, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखें, आपके exam के अंदर इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। In the late 70s, C began to replace the more familiar language of that time like PL1 and Algo. तो PL1 और Algo L C से पहले की लैंग्वेजेस थी जिसको C ने रिप्लेस कर दिया था, क्योंकि C क्या थी, इनसे काफ़ी बेटर परफॉर्म कर रही थी, रिलायबल थी, इजी थी understand करने के लिए। आगे अगर मैं बात करूं, it was initially design for programming Unix operating system. तो जो हमारा यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, अक्सर सर्वर्स में यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम ही हम यूज़ करते हैं। इसका जो कोड था वो फर्स्ट तो हमारा असेंबली लैंग्वेज में लिखा गया था, बट जब C लैंग्वेज आई 1972 के अंदर तो जो अगला जो कोड था वो हमारा C लैंग्वेज में लिखा गया था यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का। Now the software tool as well as the C compiler is written in C. तो C का जो compiler है वो भी C लैंग्वेज के अंदर ही लिखा गया है, C के अंदर उसका कोड हुआ हुआ है।
जिससे हम कंपाइल करते हैं C के किसी भी प्रोग्राम को। Major part of popular operating system like Windows, Unix and Linux, ये तीन टाइप के हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम हैं और इनका जो कोड है, जो मेजर कोड है, वो हमारा C लैंग्वेज के लिए में ही लिखा गया है। तो आप देख सकते हैं C हमारी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है। अगर आपको डेवलपर बनना है या किसी और लैंग्वेज को भी सीखना है तो सबसे पहले आपको C के बारे में एक अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि C को हम मदर ऑफ अदर लैंग्वेजेस भी बोलते हैं। तो आपको मैं बताऊं, C seems to popular is because it is reliable, simple and easy to use. तो जैसे मैंने आपको बताया, C एक रिलायबल लैंग्वेज है जिस पे रिलाई किया जा सकता है, भरोसा किया जा सकता है, और simple and easy to use है ताकि हम इजीली कोड कर सकें और अपने प्रोग्राम या प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। तो आई थिंक आपको बेसिक इंट्रोडक्शन लगी होगी C के बारे में कि इस हिस्ट्री में क्या था, और इसमें से भी अक्सर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपसे, तो प्लीज़ इसे ध्यान में रखें। तो आगे बात करते हैं C के बारे में। तो अगर आपको C लैंग्वेज को सीखना है तो जैसे आपने इंग्लिश लैंग्वेज को सीखा होगा फर्स्ट टाइम, तो वैसे ही आपको स्टेप बाय स्टेप C को भी सीखना पड़ेगा। जैसे आपने जब इंग्लिश लैंग्वेज फर्स्ट टाइम में सीखी होगी, फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में ए बी सी पढ़ा होगा आपने, तो सबसे पहले आपने ए बी सी के बारे में जाना, अल्फ़ाबेट्स के बारे में जाना इंग्लिश के ए से जेड तक जो है। उसके बाद आपको वर्ड्स की नॉलेज हुई कि किस वर्ड का क्या मीनिंग होता है, आपको धीरे धीरे नॉलेज होने लगी इंग्लिश के बारे में। जब आपको वर्ड्स की नॉलेज हो गई तो उसके बाद आपने सेंटेंसेस बनाना सीखे कि इस वर्ड की फॉर्म से हम क्या बना सकते हैं, सेंटेंसेस को बना सकते हैं। जब आपने सेंटेंसेस बनाना सीखा उसके बाद अब पैराग्राफ बनाना सीख चुके हो आप, और एक इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर आप एक पूरा पैराग्राफ लिख सकते हो क्योंकि आपको एक अच्छी नॉलेज हो चुकी है C इंग्लिश के अंदर। तो वैसे ही अगर आपको C लैंग्वेज को सीखना है तो सबसे पहले आपको इसके अंदर जो जो अल्फ़ाबेट्स यूज़ होते हैं, डिजिट्स यूज़ होती हैं, सिंबल्स यूज़ होते हैं, उन सिंबल्स को किस तरह से यूज़ करते हैं और उनका क्या मतलब है C के अंदर, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और फिर जब इसकी नॉलेज आपको हो जाएगी उसके बाद आप कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं, वेरिएबल्स क्या होते हैं, कीवर्ड्स क्या होते हैं C के अंदर, जब आपको इन सब की नॉलेज हो जाएगी तो आप क्या सीखेंगे, एक इंस्ट्रक्शन बनाना। इंस्ट्रक्शन जब आप बना लोगे तो multiple collection of instruction is called a program. जब मल्टीपल इंस्ट्रक्शन आप लिखोगे तो एक प्रोग्राम बना लोगे। तो हमारा बेसिकली मोटिव क्या है C के अंदर, किसी भी प्रोग्राम को राइट करना या किसी प्रोग्राम को राइट करना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए।
तो हमारा टारगेट क्या होगा? प्रोग्राम लिखना। तो मैं आपको अपनी वीडियोस के अंदर बेसिक सी की इंट्रोडक्शन से लेकर किसी प्रोग्राम को कैसे लिखते हैं, किस तरह से फॉर्म किया जाता है एक बेसिक प्रोग्राम सी के अंदर, तो वहाँ तक हमारी जर्नी रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको मैं समझाने में सक्षम होऊंगा और आप भी प्लीज़ ध्यान से मेरी वीडियोस को देखें और जो जो मैं बोलूँगा कॉन्स्टेंट्स वेरिएबल के बारे में मैं आने वाली वीडियो में आपको बताऊँगा, तो उम्मीद करता हूँ वो आपको काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। तो आगे मैं बात करूँ, a computer program is is just a collection of instruction necessary to solve a specific problem. तो प्रोग्राम क्या होता है? हमारी कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है जो कि किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए काम आता है। एंड द अप्रोच और method that is use to solve the problem is known as the algorithm. तो एल्गोरिदम क्या होता है हमारा? किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का जो अप्रोच है हमारी, या हमारा तरीका है या मेथड है, उस तरीके को क्या बोलते हैं हम? एल्गोरिदम बोलते हैं Programming की भाषा में। तो आई थिंक आपको इतना समझ में आया होगा। तो आगे चलते हैं। इसके बाद इसके बाद आता है हमारा so far as programming language concern these are of two type. तो हमारे पास दो टाइप की Programming लैंग्वेजेस होती हैं। अक्सर इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम के अंदर कि कौन-कौन सी टाइप की लैंग्वेजेस होती हैं हमारी। एक होती है हमारी लो लेवल लैंग्वेज और एक होती है हमारी high level language. Low level language क्या होती है, हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, इससे अक्सर क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो इसकी आपको एक बेसिक नॉलेज तो होनी ही चाहिए। तो अगर लेवल लैंग्वेज के बारे में मैं आपको बताऊं, low level language are machine level and assembly language. Low level language के अंदर हमारी दो टाइप की लैंग्वेजेस आती हैं, एक आती है मशीन लेवल, एक आती है असेंबली लेवल। तो ये दोनों क्या होती हैं अब? A machine level language computer only understand. जो हमारा computer होता है या मशीन होती है वो सिर्फ मशीन लेवल लैंग्वेज को ही understand करता है। तो हमें हर एक लैंग्वेज को पहले मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना पड़ता है ताकि मशीन understand कर सके। और मशीन लेवल लैंग्वेज में हम सिर्फ दो वर्ड्स का ही यूज़ करते हैं, जीरो और वन। सिर्फ जीरो या वन की फॉर्म में हम लैंग्वेज को लिखते हैं और मशीन उसे understand करती है अपने अकॉर्डिंग। और आगे मैं बात करूं असेंबली लैंग्वेज की, assembly language is on other hand modified version of machine level language where instruction are given in English like word as add, sum और move. इस तरह के वर्ड्स का यूज करके हम जिस कोड को लिखेंगे उसको हम बोलते हैं assembly level language. Assembly language में हम इस तरह से काफ़ी वर्ड्स का यूज करते हैं, एडिशन के लिए, सब्सट्रैक्शन के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, काफ़ी वर्ड्स का ये मूव के लिए होता है। यहाँ से वहाँ अगर किसी डेटा को हमें मूव करना है तो उसके लिए इनका प्री डिफाइंड एक मतलब है असेंबली लैंग्वेज के अंदर।
And it is easy to write and understood but not understand by a machine. तो ये वाली लैंग्वेज जो है, मैंने जैसे आपको बताया, असेंबली लैंग्वेज को मशीन अंडरस्टैंड नहीं करती है। तो हमें असेंबली लैंग्वेज में जो कोड लिखा होगा उसे भी मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। So the translator used here is assembler. तो उसको हम क्या बोल देंगे, assembler बोलेंगे, to translate into machine language. तो इसके बारे में मैंने आपको आगे बताया है। तो आप सिर्फ ये understand करें कि लो लेवल लैंग्वेज के अंदर हमारी दो टाइप की आती हैं, एक आती है मशीन लेवल, एक आती है असेंबली लैंग्वेज। और मशीन क्या होती है, जो जीरो वन को understand करती है, और असेंबली में हम इंग्लिश लाइक वर्ड्स का यूज़ करते हैं, जैसे ऐड, सम, इस तरह से हम किसी कोड को लिखते हैं। और यहीं अगर मैं बात करूं अब हाई लेवल लैंग्वेज की, तो हाई लेवल लैंग्वेज में these language are machine independent. Machine से क्या होती है, इंडिपेंडेंट होती है और कहीं पे भी हम इसको रन कर सकते हैं। Means it is portable. Portable का मतलब क्या है कि किसी चीज़ पे वो डिपेंडेंट नहीं है, वो किसी भी मशीन पे इंडिपेंडेंटली रन कर सकती है। The language is in this category is Pascal. जो पास्कल है, कोबोल है, फोर्ट्रन है, ये सारी हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं हमारी। High level languages are not understood by a machine, ये भी मशीन के द्वारा understand नहीं की जा सकती है। So it need to translate by the translator into machine level. तो इसको भी हमें क्या करना पड़ता है, कन्वर्ट करना पड़ता है हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर। The translator is software which is used to translate high level language as well as low level language in the machine language. Translators use किए जाते हैं हमारे हाई लेवल लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करने के लिए मशीन लेवल लैंग्वेज के अंदर। तो I think आपको लो लेवल लैंग्वेज क्या होती है, हाई लेवल लैंग्वेज क्या होती है, इसके बारे में थोड़ा आइडिया लगा होगा। तो आगे अगर बात करूं मैं, तो हम बात करेंगे ट्रांसलेटर्स की, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया। तो ट्रांसलेटर्स होते हैं हमारे, एक होता है compiler, एक होता है इंटरप्रेटर और होता है हमारा assembler. जो compiler होता है हमारा, वो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, और इंटरप्रेटर भी हमारा हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, इसके बारे में आ, मैं आपको आगे बताऊंगा। और assembler क्या करता है, लो लेवल लैंग्वेज जो होती है हमारी या असेंबली लैंग्वेज, उसको जो कन्वर्ट करता है मशीन लेवल लैंग्वेज के अंदर, assembler यूज़ किया जाता है उसके लिए। बात करूं आगे तो ट्रांसलेटर्स में हम, मैं compiler और इंटरप्रेटर के बारे में आपको बता दूं। Compiler and interpreter are used to convert the high level language into machine level language. The problem written in high level language is known as source program. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो हमारा जो कोड लिखा होगा हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर, हाई लेवल लैंग्वेज के अंदर, उसको हम क्या बोलेंगे, उस कोड को बोलेंगे हम सोर्स प्रोग्राम। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब हम उसको कन्वर्ट कर देंगे मशीन लैंग्वेज के अंदर, मशीन लैंग्वेज के अंदर, मशीन लेवल लैंग्वेज के अंदर, तो उसे हम बोलेंगे ऑब्जेक्ट प्रोग्राम। ऑब्जेक्ट प्रोग्राम इसे हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट प्रोग्राम, इसे बोलते हैं हम source program. Both compiler and interpreter perform the same task but their working is different. Compiler read the program at a time and search the error and lists them. तो compiler क्या करता है, एक पूरे के पूरे प्रोग्राम को एक साथ एग्जीक्यूट करता है और उसमें सर्च करता है कि नहीं एरर्स के, कि उसमें कोई एरर तो नहीं है, और अगर होगा तो उसे क्या करेगा, शो करेगा यूजर को। If the program is error free then it converts into object program. अगर इसमें मान लीजिए कोई एरर नहीं होगा तो उसे डायरेक्टली कन्वर्ट कर देगा किसमें, ऑब्जेक्ट प्रोग्राम के अंदर। बट अगर एरर होगा तो वो शो करेगा यूजर को कि इस प्रोग्राम में ऐसे ऐसे कोई एरर हो है। When problem size is large then compiler is preferred, whereas interpreter read only one line of a source code and convert it to object code. तो आपको ये बात understand हुई होगी कि compiler जो है ये, जैसे मान लीजिए आपने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है तो इसको पूरे के पूरे को एक साथ ही ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में कन्वर्ट कर देगा compiler. बट जो इंटरप्रेटर है वो फर्स्ट लाइन को पहले ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेगा, फिर सेकंड लाइन को कन्वर्ट करेगा, फिर थर्ड लाइन को कन्वर्ट करेगा। इस तरह ये लाइन बाय लाइन प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है। बस यही डिफरेंस है आपका compiler और इंटरप्रेटर के अंदर। और if it check error statement by statement and hence of take more time. तो और जो है हमारा इंटरप्रेटर क्या है, ऑब्वियसली थोड़ा ज़्यादा टाइम लगाता है हमारा compiler से, क्योंकि compiler एक साथ रन करेगा पूरे प्रोग्राम को और इंटरप्रेटर क्या करेगा, लाइन बाय लाइन, तो ऑफकोर्स टाइम तो ज़्यादा लगेगा ही लगेगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आ, आने वाली वीडियो में हम धीरे धीरे इसको पूरा कंप्लीट करेंगे, जो भी आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट होगा। ही अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe करें, हमारी वीडियो को Like करें और अपने दोस्तों का शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।